वास्तु शास्त्र एक सकारात्मक घर के लिए एक प्राचीन मार्ग तर्शक है घर के प्रवेश द्वार से लेकर बेटरूम, किचन, बाथरूम, बाहर और आंगन तक सही दिशा दिखाने के लिए चलो देखते हैं कि फ्लेट खरीदते समय किन महत्वपूर्ण वास्तु युक्तियों को ध्यान में रखना चाहिए पूर्व और उत्तर पूर्व की ओर आमतोर पर एक फ्लेट के प्रवेश द्वार के लिए अनुकूल है वास्तु के अनुसार ऐसी दिशाओं में प्रवेश द्वार की उपस्थिती सकारात्मक्ता और सौभाग्य को आकर्शित करती है इसके अतिरिक्ट फ्लेट के प्रवेश द्वार के लिए एक अच्छा संकेत नहीं है वास्तु शास्त्र में प्राकृतिक प्रकाश का बहुत महत्व है चूंकि सुबह की धूप को आमतोर पर सकारात्मक्ता का स्रोत माना जाता है वास्तु उत्तर या पूर्व दिशा में खिर्कियों और बालकनियों की उपस्थिती को प्राथमिक्ता देता है सुबह की धूपी सेहत के लिए फाइदे मंद है वास्तु शास्थ के अनुसार आपका लिविन भूम पूर्ग दिशा में होना फाइदे मंद है क्योंकि यह सामाजिक संबंधों के विकास और मजबूती में मदद करता है घर के लिए किचन हमेशा एक एहम हिस्सा होता है वास्तु में आपके फ्लैट का दक्षिन पूर्ग को ना आमतोर पर किचन के लिए बहतर होता है चूलहा रखने के लिए दक्षिन पूर्ग दिशा का चुनाव करना चाहिए ऐसे में व्यक्ति का मुख केवल भूजन बनाने के लिए पूर्ग दिशा की ओर होगा पूर्ग और दक्षिन पूर्ग दिशा में बैडरूम की उपस्थिती चिंता और संघर्ष को बढ़ा सकती है इसलिए यह सलाह दी जाती है कि बैडरूम को ऐसी दिशा में रखने से बचे वास्तु शास्त्र के अनुसार एक फ्लेट के लिए उत्तर और उत्तर पूर्ग दिशा के बीच शौचालय की उपस्तिती की सिफारिश नहीं की जाती है क्योंकि यह व्यक्ति की प्रतिरक्षा को प्रभावित कर सकता है वास्तो अनुरूम ज्यादा जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि घर के रेलेटर माहिती आपको मिलती रहे और सभी लोगों को शेर कीजिए जैहिन